कोशा नेखते हैं कोशा नम्मर थ्री क्या फॉस्ट एक पासे को फेकने पर अंक दो के उपर आने की प्राइकता तो हम लोग यहां पर लिखते हैं एक पासे को फेकने पर पासे को फेकने पर फेकने पर कुल संभावित परणाम क्या क्या हो सकते हैं एक से लेके 6 तक यह नहीं कुल संभवित परिणाम 6 होगे, ठीक है, उसको हम लोग यह सेंपल स्पेस के दर दर साथ देंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, फिर यहाँ फॉर्मूला लेखेंगे, कि किसी घटना E की प्रेक्टा, क्या होती है, घटना E के अनुकूर परिणामों की संख्या, बटा में कुल संभवित परिणाम, ऐसे हम लोग यह फॉर्मूला परिणाम, प्रेक्टा लेखेंगे, अब एक नमबर देंगे, हमें प्रेक्टा लानी है क्या, अंक दो उपर आने की, अंक दो प्राप्त होने की प्रेक्टा, तो अंक दो इसमें कितना बार है, एक बार है, और बटा में टोटल परिणाम कितने अच्छी है, एक बटा अच्छी, दूस पांच नहीं आएगा इसका मतलब इसमें से बाकी समय से कुछ भी आ सकता है एक दो तीन चार पांच टूटर पांच को बच गए तो पांच बड़्टा छी हो जाए तो इसी तरह से हमको लिखना होगा कुस्टन को बनाने के लिए फॉर्मूला भी लिखना होगा कुल परणाव और सेंपल इस पेस लिखने के बाद इसी तरह से हम लोग उसको दरसाइंगर बनाएंगे समझें अगला को से